कई बार ऐसा होता है कि तुम शांत रहना चाहते हो, परंतु तुम्हारा मन बेचैन हो जाता है। कई बार अनचाही आशंकाओं से तुम्हारा मन घबराता भी है। मैं तुम्हारी बेचैनी भी समझता हूँ और तुम्हारी घबराहट भी जानता हूँ और तुम्हारी बेचैनी का कारण भी जानता हूँ। पर तुम ये तो बताओ, जब तुम्हारा मुझ पर अटूट विश्वास है, तब फिर ये घबराहट कैसी, ये अकेलापन कैसा, ये बेचैनी कैसी? जब तुमने अपने बाबा को हमेशा अपने पास रखा है, हमेशा अपने साथ रखा है, तुमने कितनी बार कहा है कि ऐसी आशंकाओं के बारे में मत सोचा करो जिसका तुम्हें पता ही नहीं है, क्योंकि तुम्हारी कोई भी आशंका, तुम्हारा कोई भी डर मैं कभी सही होने ही नहीं दूंगा। हमेशा सब कुछ अच्छा ही होगा और तुम्हारे भले के लिए होगा। जब मैं तुम्हारे घर परिवार को संभाल रहा हूँ, फिर किसी भी तरह की परेशानी के लिए मैंने कोई जगह तो छोड़ ही नहीं रखी है। तुम्हारा ज़िंदगी में तुम थोड़ा सा कम सोचा करो, बहुत सोचते हो और इतना सोचते हो कि कई बार तुम उस सोच में अनचाही आशंकाओं से घिर जाते हो। फिर सोचते हो कि कब नकारात्मक, और सोचते सोचते कब नकारात्मक हो जाते हो तुम्हें ये भी नहीं पता चलता, और फिर डर में डूब जाते हो। मैं जानता हूँ जितनी तकलीफ़ों का तुमने सामना किया है, उस जगह तुम्हारे इतनी परेशान होना जायज़ है। मैं तुम पर गुस्सा नहीं कर रहा हूँ, प्यार से समझा रहा हूँ, तुम्हें समझा रहा हूँ ताकि तुम भविष्य में आने वाली आशंकाओं से यूं ही परेशान मत होते रहो, क्योंकि हो सकता है थोड़ी सी परेशानी आए सामने, लेकिन उस परेशानी का निवारण भी साथ ही साथ मैं तुम्हें दे दूंगा। कभी तुम्हें अकेला तो नहीं छोड़ूंगा और कभी तुम्हें परेशान भी नहीं रहने दूंगा। तुम्हारी हर खुशी का वादा मैंने तुमसे किया है, तो यूं ही थोड़ी ना तुम्हें अकेला छोड़ दूंगा। एक बात हमेशा याद रखना कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें समय के लिए छोड़ देनी चाहिए, जिस पर हमारा बस नहीं होता, और समय आने पर वो अपने आप सुलझ जाती हैं और फिर हमें पता लगता है कि ये किस कारण से थी। और अभी के लिए शुभ रात्रि मेरे बच्चे।